हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush. और दोस्तों इस वीडियो में बात करने वाले हैं IREDA के बारे में। आज जिस तरीके से हम कह सकते हैं एक बढ़िया तेज़ी के बाद स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग साफ साफ दिख रहा है स्क्रीन पे स्टार्ट होती हुई देखने को मिली। आज स्टॉक चार परसेंट तक आपको लुढ़कता हुआ देखने को मिला, गिरता हुआ नजर आया। स्टॉक दो रुपये साठ पैसे की गिरावट के साथ sixty two point seven zero पे क्लोजिंग देता है। तो ये साफ साफ हम कह सकते हैं कि स्टॉक में आज कुछ हद तक तो प्रॉफिट बुकिंग होती हुई नजर आई है। बाकी अगर आज का सबसे पहले शुरुआत से करें ओपन से, तो देखिए ओपन आज सिक्सटी सेवन रुपीज़ पे हुआ, उसके बाद sixty eight point four zero तक स्टॉक गया, लेकिन उसके बाद sixty two point three zero का इसने लो बनाया and sixty two point seven zero पे अगर क्लोजिंग दे रहा है तो इसका मतलब साफ साफ ये है कि स्टॉक के अंदर दोस्तों आज प्रेशर जो है वो देखने को मिला एंड डेफिनेटली वो प्रेशर क्रिएट हुआ है। स्टॉक में मुनाफा वसूली आई है, इसमें कोई डाउट नहीं है। तो इस वीडियो में ये समझेंगे कि दोस्तों आगे से यानी आने वाले दिनों के अंदर ये क्या स्टॉक यहाँ से और भी गिरावट दिखाने का पूरा दमखम रखता है या फिर फिर से पलट जाएगा इन लेवल से। तो वीडियो को देखिएगा पूरा ज़रूर। उससे पहले अभी तक फ्रेंड्स अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप चैनल को सबसे पहले ज़रूर सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। तो देखिए आज हम कह सकते हैं कि IREDA के अंदर मुनाफा वसूली एग्जैक्टली आई है, क्योंकि स्टॉक का अगर आप चार्ट नोटिस करेंगे तो एक बात आपको साफ देखने को मिलती है कि स्टॉक सीधा सीधा मतलब आज बुक प्रॉफिट बुक होता हुआ नजर आया एंड सेलिंग प्रेशर साफ साफ दिखता हुआ नजर आया। बिकॉज स्टॉक का चार्ट अगर कभी भी देखिए स्टॉक कह सकते हैं रिवर्सल नहीं मार पाया, कोशिश की लेकिन फिर से रिवर्सल नहीं मार पाया। सही देखिए पहले शुरुआत में यहाँ पे गिरा, फिर एक रिवर्सल का ट्राई करता है यहाँ पर, बट स्टॉक सक्सेसफुल नहीं हुआ, फिर वापस गिरा, थोड़ा बहुत रिवर्सल का रिवर्सल का चांस बन रहा था बट वो अगेन वापस से अटेम्प्ट खराब हुआ एंड स्टॉक फिर नीचे तेज़ी से गया। फिर वापस से दोस्तों रिवर्सल का कोशिश किया लेकिन फिर वापस हम कह सकते हैं स्टॉक में गिरावट आई। तो ओवरऑल इससे साबित क्या होता है, साबित यही होता है दोस्तों कि स्टॉक के अंदर आज सेलिंग प्रेशर जो था वो नो डाउट काफ़ी ज़्यादा हावी था। अगर आज की मैं वॉल्यूम की बात करता हूँ, आप नोटिस कर सकते हैं कि sixty two point seven zero पे बंद हुआ है, लेकिन खास बात यह है कि इसके अंदर at the end also buying देखने को मिली, मतलब बाइंग ऑर्डर्स दोस्तों ऑलमोस्ट पेंडिंग थे और करीबन बीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस ऑर्डर्स आपको देखने को मिलेगा जो बाइंग साइड पे पेंडिंग थे, जो थोड़ी सी अजीब बात है क्योंकि गिरावट जो है वो देखने को मिली और सेलिंग देखने को मिली है, तभी दोस्तों स्टॉक में इतनी गिरावट आई है। बाकी आज की अगर वॉल्यूम की बात करता हूँ तो ऑलमोस्ट 14 करोड़ 41 लाख शेयर्स आपको नजर आएंगे जो ट्रेड होते हुए नजर आए, जो नो डाउट देखिए बढ़िया था, इसमें कोई डाउट नहीं है क्योंकि स्टॉक के शेयर्स है काफ़ी बढ़िया, फ्री फ्लोट है अच्छा खासा, बट नो डाउट देखिए 14 करोड़ 41 लाख शेयर्स आपको आज ट्रेड होते हुए देखने को मिले। एंड मेजरली हम कह सकते हैं कि यहाँ पर जो गिरावट आपको आती हुई देखने को मिली वो एक अच्छी खासी तेज़ी के बाद आती हुई नजर आई है। तो उसको मैं ज़्यादा, जैसे मैंने कहा, मैं प्रॉफिट बुकिंग ही कहूँगा क्योंकि ये अपने आप में सही है, क्योंकि यहाँ पर गिरावट जो है वो प्रॉफिट बुकिंग के कारण ही बनता हुआ नजर आया है। बाकी ये बात ज़रूर है कि दोस्तों जो लास्ट दो दिनों में वॉल्यूम हुई, ऑब्वियसली फर्स्ट डे जो होती है वॉल्यूम हमेशा ज़्यादा होती है, जैसे 29 नवंबर को आप वॉल्यूम देख सकते हैं कितनी थी, ऑलमोस्ट 57 करोड़ 98 लाख शेयर्स की।
उसके अगले दिन दोस्तों ये जो वॉल्यूम है वो घट के हो जाती है thirty nine crore fourteen lakh shares की, और उसके अगले दिन दोस्तों हो जाती है fourteen crore forty one lakh shares की। तो ये बात तो सही दिख रही है कि स्टॉक के अंदर दोस्तों अब जो अट्रैक्शन है वो धीरे धीरे करके आपको कम होता हुआ देखने को मिल रहा है, जो होता भी है, इसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, ऐसा होता भी है क्योंकि जब stock first second day list होता है, फर्स्ट डे लिस्ट होता है तब तो अट्रैक्शन देखने को मिलेगा ही, बिकॉज जिनको IPO है वो अपना मुनाफा बुक करते हुए नजर आते हैं, कुछ खरीदते हुए नजर आते हैं काफ़ी तेज़ी से। उसके अगले दिन हम कह सकते हैं स्टॉक में अगर कोई मूव अच्छा आता है तो और वॉल्यूम देखने को मिल जाती है, लेकिन फिर थर्ड फोर्थ डे दोस्तों स्टॉक जो है वो बेसिकली सेटल होने की कोशिश करता है। लेकिन मैं आपको पहले भी कहा था कि जब दोस्तों इसके अंदर गिरावट आएगी तो ऐसा नहीं है कि वो एक परसेंट आधे परसेंट में खत्म हो जाएगी, तीन चार परसेंट पाँच परसेंट की गिरावट आएगी। मेरे को लगता है कि आज भी दोस्तों ये बच गया क्योंकि बाजार ने साथ दे दिया, क्योंकि आज आप नोटिस कर सकते हैं कि गिरावट जो हुई है उसका बड़ा कारण क्या है, वो जस्ट बिकॉज दोस्तों स्टॉक जो है वो इतना बढ़िया नहीं कर पाया। उसके पीछे का रीज़न क्या है, क्योंकि स्टॉक बहुत अच्छा खासा चल चुका था, राइट, अच्छा चल चुका था तो गिरावट आनी स्वाभाविक सी बात है। बाकी अगर एक और जो इंपॉर्टेंट यहाँ पे सबके दिमाग में क्वेश्चन है वो इसके नवरत्न स्टेटस को लेकर है, राइट, कि नवरत्न स्टेटस मिला कि नहीं मिला, तो उसके ऊपर अभी तक कंपनी ने तो कोई अपडेट नहीं दिया है और ना ही दोस्तों एक खबर निकल के आई कि इसको नवरत्न स्टेटस मिल भी पाया कि नहीं मिल पाया। कंपनी के खुद चेयरमैन ने कहा था कि यार नवरत्न स्टेटस के लिए बात होगी तीस तारीख को सरकार के साथ, बट उसके ऊपर कोई कंपनी ने अपडेट नहीं दिया, हो सकता है कि थोड़ा बहुत लेट आए अपडेट उसको लेकर, बट आई थिंक वो भी एक बाज़ार मेरे हिसाब से उसको प्राइस इन कर चुका है, उस खबर को मेरे हिसाब से बाज़ार ने प्राइस इन कर लिया। इसीलिए आप कह सकते हैं कि स्टॉक में जो तेज़ी थी, जो कल की तेज़ी थी यानी यस्टरडे की तेज़ी थी, वो बढ़िया थी। उसके पीछे का रीज़न था कि बाज़ार समझ के चल रहा था कि इनको एक नवरत्न का स्टेटस मिल जाएगा, लेकिन आज हम कह सकते हैं वो खबर निकल के नहीं आई, हो सकता है कि मिल भी जाए, अभी भी कोई बहुत बड़ा डाउट नहीं है, बट गिरावट का एक बड़ा कारण अगर आप ढूंढ रहे हैं तो उसके पीछे का रीज़न मैंने आपको बता दिया कि क्या हो सकता है उसके पीछे का बेसिक रीज़न। बाकी लगातार आप अगर नोटिस करेंगे तो शेयर के अंदर आपको बल्क डील्स होती हुई नजर आती है, जैसे कि कल आप देख सकते हैं ग्रेविटॉन रिसर्च कैपिटल और प्योर ब्रोकिंग प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा दोस्तों जो है वो बेसिकली बल्क डील की गई, जिसे हम कह सकते हैं शेयर्स को बाय सेल किया जाता है, उसमें कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, बट ठीक है, मतलब स्टॉक के अंदर वॉल्यूम जो है उसका एक अच्छा खासा अंश बल्क डील ही करता है, नो डाउट उसमें कोई, बट यहाँ से अब देखना हमको यही है होगा क्या ना कि यहाँ से कितना दोस्तों I R E D A नीचे जाता हुआ नजर आ सकता है। देखो एक ज़रूर जो चीज़ है वो है सिक्सटी का लेवल, क्योंकि सिक्सटी का लेवल बहुत क्रूशल है मेरे हिसाब से, उसके नीचे अगर जाता है तो थोड़ा सा स्टॉक में भी हम कह सकते हैं वो लेवल टूट जाएगा, क्योंकि यहाँ से सेवेंटी के अटैम्प्ट के लिए बातचीत हो रही थी, बट मैंने आपको पहले भी कहा था कि स्टॉक थोड़ा सा धीरा धीरे होगा, ऐसा नहीं कि एक फ्लो में चलता हुआ नज़र आएगा, सिर्फ एक ही डायरेक्शन में बढ़ता हुआ देखने को मिलेगा, ऐसा नहीं होता है किसी भी स्टॉक के अंदर। अगर ऐसा हो रहा है तो याद रखिए कि वो प्रॉब्लम है, वो कोई बहुत अच्छी बात नहीं है, क्योंकि जिस दिन गिरावट होगी वो भी बहुत अच्छी खासी होगी। तो स्टॉक ने आज एक बेसिक प्रॉफिट बुकिंग दिखा दी है और अब वो जो बेसिक प्रॉफिट बुकिंग हो चुकी है तो यहाँ से हो सकता है कि फिर से स्टॉक आपको रिवर्स भी होता हुआ नजर आ जाए, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। मेरे लिए जैसे मैंने कहा चौंकाने वाली बात क्या थी कि स्टॉक के अंदर आपको एंड में भी क्या देखने को मिला है, एंड के अंदर भी बायर्स देखने को मिले। क्या आप देख सकते हैं बीस हज़ार तीन सौ अट्ठाईस ऑर्डर्स जो है वो बायर्स है। ये थोड़ा सा शॉकिंग बात थी बिकॉज जब दोस्तों शेयर गिरता है तो सेलर्स का बोलबाला रहता है, लेकिन यहाँ पर स्टिल बायर्स बीस हज़ार थे, जो अपने आप में थोड़ा सा अजीब दिखता है। अब ये ज़रूर देखने वाली बात होगी कि वो मंडे को क्या कितना स्टॉक में मूव लाते हैं। देखो मंडे को एक तो ये है कि बाजार के अंदर आपको काफ़ी सारी खबर पे बाजार रिएक्शन देगा। खबर क्या है? खबर है दोस्तों स्टेट इलेक्शन के रिजल्ट्स। जब स्टेट इलेक्शन के रिजल्ट्स निकल कर आएंगे तो बाजार किस डायरेक्शन में जाता है ये देखने वाली बात बहुत इंटरेस्टिंग होगी। शॉर्ट टर्म का उस पर इम्पैक्ट आएगा, ऐसा नहीं है कि बाजार में बहुत बड़ा इम्पैक्ट आने वाला है, हर मतलब बाजार बिल्कुल ऊपर नीचे बहुत होंगे, ऐसा नहीं है शॉर्ट टर्म का इम्पैक्ट आएगा। मैं तो मानता हूँ कि सिर्फ तीन तारीख को जितना इम्पैक्ट आना होगा वो उतना इम्पैक्ट आ जाएगा। वो भी हो सकता है कि फर्स्ट हाफ के अंदर आए और सेकंड हाफ के अंदर बाजार उस इम्पैक्ट को भी भूल जाए, बहुत ज़्यादा चांसेस है क्योंकि स्टेट इलेक्शन है और स्टेट इलेक्शंस को कितना ही ज़्यादा हम दोस्तों डायरेक्शनल ले ले फॉर द जनरल इलेक्शंस, मेरे हिसाब से कुछ मतलब नहीं बनता है। और क्योंकि स्टेट में और जनरल इलेक्शंस में बहुत डिफरेंट डिफरेंस होता है जो आई थिंक बाज़ार भी कुछ समझता है। बट क्योंकि देखिए वो एक इलेक्शन है, बड़े स्टेट्स के इलेक्शन रिजल्ट्स है, तो बाज़ार उस दिन किस तरीके से जाएगा ऊपर नीचे वो देखने वाली बात होगी। क्योंकि आज दोस्तों एक बड़ा कारण हम कह सकते हैं कि स्टॉक ज़्यादा नहीं गिरा, उसके पीछे का रीज़न हो सकता है बाज़ार की तेज़ी भी, क्योंकि आज बाज़ार का सपोर्ट था। तो अगर दोस्तों बाज़ार मान लीजिए मंडे को गिरता है तो क्या मंडे को साथ साथ ये भी तेज़ी से नीचे आएगा? ये देखने वाली बात बहुत दिलचस्प है अगर आपने नोट किया हो, क्योंकि आज दोस्तों बाज़ार का साथ था, इसलिए हम कह सकते हैं कि स्टॉक बहुत ज़्यादा नहीं गिरे। मान लीजिए आज बाज़ार 140 पॉइंट नीचे होता, 150 पॉइंट नीचे होता, तो कितना और नीचे जा सकते थे ये, पाँच परसेंट, छः परसेंट, सात परसेंट, कितना नीचे? ये देखने वाली बात बहुत दिलचस्प होती है। तो मेरे हिसाब से वो हमको पता चलेगा जब बाज़ार थोड़ा बहुत गिरावट दिखाएगा तब ये किस डायरेक्शन में स्टॉक जा रहे हैं। लेकिन हाँ, सेवेंटी रुपीज़ का लेवल बहुत आसानी से तो नहीं आएगा, क्योंकि वैल्यूएशन की भी नाम की चीज़ होती है और वैल्यूएशन कितना है दोस्तों बढ़ती जाएगी। मैं आपसे थोड़ा सा स्टॉक का आप वेट करिए, रिजल्ट्स आने दीजिए जिनके पास ऑलरेडी है, होल्ड करिए ना लॉन्ग टर्म के लिए। आपके पास अगर स्टॉक है, अगर आपका व्यू लॉन्गर टर्म का कोई प्रॉब्लम नहीं है, मतलब कंपनी के अंदर कोई प्रॉब्लम नहीं है, बट जिनके पास नहीं है वो चाहे तो आप वेट कर सकते हैं और मौका मिलेगा। याद रखिए बाज़ार आपको मौका ज़रूर देगा, बस वो मौके पे चौका मारना आपको आता है कि नहीं वो आपके ऊपर है। बाकी कोई भी देखिए रिकमेंडेशन नहीं है, जो भी लेवल्स है वही हमने बात करी कि सिक्सटी रुपीज़ के नीचे अगर जाता है तो थोड़ा सा वीक हो सकता है, इस बात का ध्यान रखना है। बाकी ये है कि अगर ये पैंसठ रुपये के ऊपर फिर बंद हो जाता है मंडे को जाकर, तो एक वापस से दोस्तों तेज़ी की एक्सपेक्टेशन करके चल सकते हैं, यहाँ से सेवेंटी रुपीज़ का लेवल भी दिख सकता है। तो इस वीडियो में इतना ही था फ्रेंड्स, होपफुली आपको वीडियो बढ़िया लगा होगा। Thank you friends for watching this video.